दिवकन अभिनेतरी श्रीदेवी की बड़ी बेटी जानवी कपूर की डेबियो फिल्म धड़क अचेलर आज रिलीज होगा धर्मा प्रोडक्शन की धड़क के जरिये जानवी फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखेंगी हाली में अपनी बेहन जानवी कपूर के लिए अरजुन कपूर ने माफी मांग कर एक emotional message लिखा था साथ ही उन्हें नए सफर की शुरुआत के लिए धेरो बधाईया दी थी अब जानवी ने अरजुन के इस message पर react किया है अरजुन के इस खुबसूरत पोस्ट पर जानवी ने जवाब में लिखा है कि मैं आपसे वादा करती हूँ कि आपको मुझ पर गर्व होगा आपको बता दे कि अरजुन ने इंस्टाग्राम पर पिता बोनी और तीनों बेहनों अंशुला जानवी और खुशी के साथ दो तस्वीरे शेयर की है क्याप्शन में जानवी को नई सफर की भधाई देते हूए अरजुन ने लिखा था कि कल तुम हमेशा के लिए दर्शकों का हिस्सा बन जाओगी क्योंकि कल तुम्हारी फिल्म का चेलर रिलीज हो रहा है सबसे पहले माफी मांगना चाहता हूँ कि इस वक्त मुंबाई में नहीं हूँ लेकिन मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ तुम्हें बताना चाहूँगा कि ये प्रोफेशन काफी अच्छा है अगर तुम हमेशा मेहनत और लगन के साथ काम करती रहो दूसरों की एडवाइस करती हो और उसकी कदर करती हो लेकिन अपने आप बनाए हुए रास्ते पर चलती हो मुझे पता है कि ये आसान नहीं होगा लेकिन जानता हूँ कि तुम अब इसके लिए तयार हो धड़क के लिए धेर सारी शुपकामना है वैसे अरजन का ये पोस्ट वाकर ही काबिले तारीफ है इससे साफ है कि उनके और जानवी खुशी के बीच अब कोई प्रॉब्लम्स नहीं है आपको बतादे कि जानवी की डेब्यू फिल्म धड़क नाशनल एवार्ड विनर मराथी फिल्म सेराथ का ओफीशल हिंदी रीमेक है ये फिल्म 20 जुलाई को सिनमा घरों में रिलीज होगी